जी बच्चों, टॉपिक है हमारे पास लॉ ऑफ Independent Assortment. अच्छा, इसमें भी आपके पास दो वर्ड हैं, एक तो असॉर्टमेंट का वर्ड है, असॉर्टमेंट का मतलब होता है सेपरेशन, ठीक है। असॉर्टमेंट का मतलब क्या होता है? सेपरेशन, यानी इसके अंदर हमारे पास ये जो बच्चों, अ, गैमीट्स हैं इनकी सेपरेशन की बात जो है वो हम लोग कर रहे होते हैं। अच्छा, इंडिपेंडेंट का मतलब क्या होता है? इंडिपेंडेंट का मतलब ये है कि ये आज़ाद है, किसी भी दूसरे के ऊपर ये डिपेंडेंट नहीं है, ठीक है। और इसलिए बच्चों जब भी हम यहाँ पर डील करते हैं तो हम मेंशन करते हैं कि लॉ ऑफ Independent Assortment जो है ये हमेशा हमारे पास डाई हाइब्रिड क्रॉस को जो है वो डील कर रहा होता है, ठीक है। ये किसको डील करता है? ये बच्चों हमारे पास डाई हाइब्रिड क्रॉस। अच्छा, डाई हाइब्रिड क्रॉस का मतलब क्या होता है? जैसे मोनो हाइब्रिड हम लोगों ने पढ़ा था सिंगल ट्रेट को, यहाँ पर डाई हाइब्रिड की बात करेंगे यानी दो ट्रेट्स को हम लोग डील कर रहे होंगे, ठीक है बच्चों। चलो इसकी हम लोग सबसे पहले स्टेटमेंट को डील कर लेते हैं कि लॉ ऑफ Independent Assortment की स्टेटमेंट अगर आपके पास एमसीक्यूज बना के पूछी जाए तो इस स्टेटमेंट में कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो आपको पता होनी चाहिए। चलो बच्चों डिस्कस करते हैं। हमारे पास इस स्टेटमेंट के अंदर पूछा ये जाता है when two contrasting pairs of traits, ये देखो ना डाई हाइब्रिड, तो डाई हाइब्रिड के अंदर कितना, दो, when two contrasting, contrasting pair of traits, ठीक है। अब ये देखो आपके पास दो जो हैं वो हम वरासती खसूसियत को डील कर रहे हैं, ठीक है, are followed in the same cross, are followed in the same cross. अगर बच्चों इनको एक ही क्रॉस के अंदर हम लोग डील करें दो डिफरेंट, अ, ट्रेट्स को, ठीक है, तो हम ये कहते हैं ऐसे क्रॉस के अंदर उनके जो अलील्स होते हैं, देयर अलील्स या ऑल्टरनेटिव फॉर्म जो होती हैं, they assort independently, assort independently, independently into gametes. तो बच्चों ये गैमीट्स के अंदर जो है वो इंडिपेंडेंटली हमारे पास असॉर्ट कर रही होती हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों ने इसकी स्टेटमेंट को याद रखना, ठीक है। हम ये भी कह सकते हैं कि अलील की जो डिस्ट्रीब्यूशन होती है एक ट्रेट की, वो किसी भी दूसरी ट्रेट के अलील के इन्फ्लुएंस में नहीं होती, ये आज़ाद होती हैं अपना काम फंक्शन परफॉर्म करने के लिए, ठीक है। तो हम यहाँ पर di hybrid cross, tri hybrid, टेट्रा पेंटा हेक्सा सबको डील कर रहे होते हैं, ठीक है। कुछ भी आ जाए वो लॉ ऑफ Independent Assortment ही इसको डील कर रहा होता है। अब यहाँ पर हम किसी भी दो ट्रेड को जो है वो डील कर सकते हैं, ठीक है, जो कि आपको पसंद है। जैसे हम लोग ये कहते हैं कि भाई हमारे पास ये ट्रेड्स अगर हम यहाँ पर रिलेट करें तो कौन सी लेंगे। इन ट्रेड्स के अंदर बच्चों हम लोग मेंशन करते हैं कि हमारे पास दो ट्रेड्स हैं, कौन कौन सी। चलो एक लेते हैं बच्चों, that is seed colour, ठीक है, एक हम लोग ले लेते हैं सीड कलर। दूसरी ट्रेड हम लोग लेते हैं सीड शेप, एक है सीड कलर और एक है बच्चों हमारे पास सीड शेप, ठीक है। अब इसके अंदर हम लोगों ने क्या पढ़ा हुआ है, हम लोगों ने बच्चों ये पढ़ा हुआ है कि जो सीड कलर होता है ना वो आपके पास दो तरह का हो सकता है, यानी इसकी फिनोटाइप्स जो हैं वो दो तरह की हैं। कौन कौन सी, एक हम लोग पढ़ते हैं कि इसकी फिनोटाइप होती है येलो कलर, ठीक है, दूसरा हम लोग पढ़ते हैं इसकी फिनोटाइप होती है ग्रीन कलर। हाँ, इसमें हम लोगों ने ये याद रखना है कि ये जो येलो कलर होता है ये डोमिनेंट होता है, that is dominant, और ये जो ग्रीन कलर होता है ये बच्चों हमारे पास रिसेसिव होता है, ठीक है, that will always be recessive. Seed shape की बात करते हैं तो सीड शेप जो है बच्चों ये हमारे पास दो कंट्रास्टिंग ट्रेट्स इसके भी आते हैं, कौन कौन से, एक हमारे पास आ जाएगा इसमें राउंड शेप है और दूसरी बच्चों हम यहाँ पर मेंशन कर रहे होते हैं इसमें रिंकल्ड शेप होती है, ठीक है जी। जो राउंड शेप होती है बच्चों इसको हम लोग बोलते हैं कि ये करेक्टर हमारे पास डोमिनेंट है और ये जो रिंकल्ड है ये हमारे पास बच्चों रिसेसिव है। चलो ये दो ट्रेड्स हैं जिसके बच्चों हम लोगों ने आ, पहले डोमिनेंट फिनोटाइप्स की ट्रू ब्रीडिंग लेनी है और फिर रिसेसिव की ट्रू ब्रीडिंग लेनी है। ये लो, अगर बच्चों मैं यहाँ पर ये बात कर दूँ कि डोमिनेंट फिनोटाइप जो है, डोमिनेंट फिनोटाइप ट्रू ब्रीडिंग, अच्छा डोमिनेंट फिनोटाइप ट्रू ब्रीडिंग का मतलब ये है कि आप ये देखो ना राउंड और येलो इसकी ब्रीडिंग ले रहे हो, ठीक है, और हम लोग ये कहते हैं ट्रू ब्रीडिंग का मतलब ये होता है कि इसके अंदर ना आपके पास दोनों करेक्टर जो हैं वो यही हैं। जैसे राउंड के लिए हम लोग कैपिटल आर कैपिटल आर की बात करते हैं, अगर दोनों अलील एक जैसे हैं तो होमोजाइगस है, और येलो के लिए कैपिटल वाई कैपिटल वाई, ठीक है, that is a true breeding round yellow, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, that is true breeding round है और येलो है। ये बच्चों इसकी दो ट्रेड्स को डील करें। फिर हम लोगों ने ट्रू ब्रीडिंग लेनी है बच्चों रिंकल्ड और ग्रीन की। तो रिंकल्ड और ग्रीन यानी small R small R small Y small Y के साथ इसको शो कर देते हैं। ये हमारे पास कहलाएगा रिंकल्ड ग्रीन। ठीक है बच्चों, तो ये आपके पास जो है वो दो ट्रेड्स हम लोग ट्रू ब्रीडिंग जो है वो हम लोगों ने ली। अच्छा, इसको हम लोग बोलते हैं पी वन। ठीक है, पी वन बोलने की वजह क्या है, इसको फर्स्ट पेरेंटल क्रॉस भी बोला जाता है या पी वन हम लोग इसको बोल रहे होते हैं। अब बच्चों इसमें गैमीट्स की बात करेंगे कि गैमीट्स हमारे पास कौन-कौन से होते हैं। चलो देखते हैं। ये जो आपके पास capital R capital R capital Y capital Y है बच्चों, इसमें गैमीट्स कितनी तरह के बनेंगे? इसमें गैमीट एक ही तरह के बनेंगे। ये पिछले टॉपिक के अंदर भी मैंने पढ़ाया था, वो वो बनेंगे कैपिटल आर कैपिटल वाई और इसमें कैपिटल आर स्मॉल वाई को डील करेंगे। बच्चों जब इनका क्रॉस होगा, फ़र्ज़ कर लो मैं ये कहता हूँ कि ये और ये आपस में क्रॉस करते हैं, मिलते हैं, तो हमारे पास आएगा capital R small R capital Y और स्मॉल वाई। ये जो बच्चों आपके पास ये जो चीज़ आ रही है इसको हम लोग मेंशन करते हैं कि that is labelled as round yellow. इनकी शेप कैसी होती है? इनकी शेप मेंशन करते हैं। इनकी शेप होती है राउंड, क्योंकि कैपिटल आर जो है वो डोमिनेंट है ना, तो राउंड और कैपिटल वाई भी डोमिनेंट है, येलो, राउंड येलो जो है वो शेप हमारे पास और कलर जो है वो शो कर रहे होते हैं। ये फिनोटाइप है। अब ये फिनोटाइप आपके पास बच्चों डोमिनेंट फिनोटाइप जो है वो कहलाती है।